Hello friends, welcome back to my channel. So today's topic is term and preterm baby features. Friends, if you like my video, like, share and subscribe to my channel ताकि मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इजीली मिलते रहे। सो फर्स्टली देख लेते हैं termbaby फीचर्स। एक termbaby में कौन-कौन से फीचर्स होते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि termbaby क्या होता है। तो termbaby जो 37 वीक्स ऑफ गेस्टेशन से 42 वीक्स ऑफ गेस्टेशन के बीच में डिलीवर हुआ है तो उसे termbaby बोलते हैं। बिटवीन 37 वीक्स टू 42 वीक्स के बीच में डिलीवर हुआ है तो उसे termbaby बोलते हैं। तो क्या-क्या फीचर्स होते हैं? Lies in flex posture, posture कैसी रहती है उसकी? फ्लेक्स रहती है। सो, जैसे कि पिक्चर में दिख रहा है, एक termbaby का जो पोस्चर होता है वह कैसा होता है? फ्लेक्स्ड होता है, उसके आर्म भी फ्लेक्स्ड है एंड उसके लेग भी फ्लेक्स्ड है। मोर सबक्यूटेनियस फैट होता है उसमें, स्कैंट लैनुगो होता है और covered well with vernix caseosa, और वर्निक्स कैसियोसा से कवर्ड होता है। सो वर्निक्स कैसियोसा क्या होता है? ये एक वाइट चीज़ी कवरिंग होती है, बॉडी कवरिंग होती है जो बेबी को वार्म रखती है एंड उसका टेम्परेचर मेंटेन करती है। एंड लेनिगो क्या होते हैं? ये बॉडी हेयर होते हैं, ये भी बेबी को वार्म प्रोवाइड करते हैं एंड प्रोटेक्शन करते हैं स्किन की। ईयर कार्टिलेज कैसे होते हैं? वेल डेवलप्ड होते हैं और गुड रिकॉइल होता है। उसको जब हम मोड़ते हैं तो जल-, जल्दी से क्या हो जाता है? रिकॉइल हो जाता है। तो ईयर कार्टिलेज भी क्या होता है? वेल डेवलप्ड होता है। जैसे कि पिक्चर में दिख रहा है कि जो बेबी का जो कार्टिलेज है, ईयर कार्टिलेज, वो वेल डेवलप्ड है। जो सोल होते हैं वो कैसे होते हैं? क्रीजेस कैसी होती है? डीप होती है। डीप सोल क्रीजेस प्रेजेंट होती है termbaby में। स्क्रोटम इस पिक्चर में शो हो रहा है कि जो termbaby है उसमें डीप सोल क्रीजेस प्रेजेंट होती है। क्या है? वेल डेवलप्ड होता है क्योंकि termbaby है तो उसमें डेवलप्ड होगा और टेस्टिस भी डिसेंडेड होते हैं। फुली डेवलप्ड फीमेल में क्या होता है? Fully developed labia majora and covers the labia minora and clitoris. ठीक है, लेबिया माइजोरा भी क्या होता है? प्रॉपर डेवलप्ड होता है और वो कवर करता है लेबिया माइनोरा को एंड क्लाइटोरिस को, क्लाइटोरिस को। रिफ्लेक्स क्या है? वेल डेवलप्ड होते हैं और स्ट्रॉन्ग होते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं preterm baby features. Preterm baby में कौन-कौन से फी-, फीचर्स होते हैं? तो pretermbaby क्या होता है? जो बिफोर 37 वीक्स ऑफ गेस्टेशन के में डिलीवर हुआ है, बिफोर 37 वीक्स, तो उसे pretermbaby कहते हैं। तो उसमें कौन-कौन से फीचर्स होते हैं? लाइस इन रिलैक्स्ड, जो termbaby है वो फ्लैक्स पोजीशन में था, पर जो pretermbaby है वो कैसा है? रिलैक्स्ड पोजीशन पे है। एंड इसमें क्या होता है? लेस सबक्यूटेनियस फैट होता है, अबंडेंट लैनिगो होता है और इसमें लिटिल वर्निक्स कैसियोसा होता है। जो कार्टिलेज है वो कैसे होते हैं? नॉट वेल डेवलप्ड होते हैं और जो रिकॉइल होता है जो कार्टिलेज का वो भी कैसा होता है? पुअर होता है। अब जो बेबी के सोल होते हैं वो कैसे? More turgid and has a fine creases. Baby के जो सोल है उसमें फाइन क्रीजेस होती है और जो termbaby था उसमें कैसी होती है? डीप सोल क्रीजेस होती है, पर इसमें क्या है? फाइन क्रीजेस है। स्क्रोटम, जो मेल बेबी है उसमें क्या होगा? जो स्क्रोटम होगा वो अंडर डेवलप्ड होगा, ठीक से डेवलप नहीं हुआ होगा and not pendulous with less rugae होगा और जो टेस्टिस है वो भी क्या होंगे? अनडिसेंडेड होंगे।
अब जो फीमेल बेबी है उसमें क्या होगा, poorly developed labia majora, labia minora and clitoris is expose, exposed. जो, अ, फीमेल बेबी है उसमें भी लेबिया मेजोरा भी क्या होगा, प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं होगा, लेबिया माइनोरा भी प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं होगा, पुअरली डेवलप्ड होगा। क्लाइटोरिस क्या होगा, प्रोमिनेंट होगा। And reflex such as Moro, rooting and sucking, grasp reflex are sluggish, ठीक है।